संध्या अपने दोनों बच्चों को लेकर अपनी झोपड़ी में बैठी हुई थी। वो आज पूरा दिन काम की तलाश में घर से बाहर थी। जब वो घर आई तो उसके दोनों बच्चे भूख से बिलबिला रहे थे। माँ, बहुत तेज भूख लगी है, अब तो पानी भी पी रही हूँ तो भी पेट में दर्द हो रहा है।
माँ, मैंने देखा था आज ताई के घर में पकवान बने हैं। मैं उनके घर से खाना लेकर आ जाऊं क्या?
क्या तू सच कह रहा है? तू रुक, मैं अभी आती हूँ। संध्या एक बर्तन लेकर अपनी जेठानी के घर जाती है। संध्या के पति के निधन के बाद उसके जेठ और जेठानी ने उनका सब कुछ हड़प लिया। अब वो अपने दोनों बच्चों के साथ एक झोपड़ी में रह रही थी। बहुत हिम्मत करके वो दरवाजे पर दस्तक देती है। हे भगवान, कितनी बार कहा है तुझे कि दिन छिपने पर मत आया कर। ये समय लक्ष्मी के प्रवेश का होता है और एक तू है, मुंह उठाकर चली आती है इस खाली बर्तन के साथ। दीदी, मैं जानती हूँ ये समय नहीं है आने का, लेकिन बच्चों ने दो दिन से कुछ नहीं खाया। थोड़ा सा कुछ दे दो खाने के लिए, कोई काम भी तो नहीं दे रहा है। कहीं काम मिल जाए तो मैं आपको परेशान नहीं करूँगी। आज मैं तुझे चावल दे रही हूँ खाने के लिए, लेकिन अभी इस समय मत आ जाना, ना सुबह आना और ना शाम को आना। ये समय लक्ष्मी के आने का होता है। और क्या कहा तूने, तू काम की तलाश कर रही है? ये लो जी, बगल में छोरा और शहर में ढिंडोरा। तुझे पता है ना हमारे तबेले में काम करने वाली की जरूरत है, तो क्यों नहीं कर लेती? दोनों टाइम का खाना दूंगी। संध्या अपनी जेठानी की तरफ देखती है। उसकी आंखों में आंसू थे, लेकिन जब उसकी जेठानी ने दो टाइम खाने की बात की तो उसके सामने अपने बच्चों के चेहरे आ गए। हाँ हाँ दीदी, क्यों नहीं, काम ही तो है, यहाँ करूँ या वहाँ करूँ, मैं कल सुबह ही आ जाऊंगी। सुनो महारानी, कहीं ऐसा ना हो कि तुम छह बजे ही टपक जाओ, वो समय लक्ष्मी के आने का होता है। उधर जब काफी देर हो गई तो मिट्ठू अपनी माँ को देखने के लिए वहाँ आती है, लेकिन अपने ताई के मुंह से लक्ष्मी के आने का समय सुनकर जब संध्या घर आती है तो उससे सवाल करती है। माँ, ताई क्या कह रही थी कि सुबह लक्ष्मी घर आती है? हाँ बेटा, कहते तो यही है कि सुबह और शाम घर में लक्ष्मी आती है, और ये भी कहते हैं कि वो घर आकर खाना खाती है और आशीर्वाद देती है, जिससे घर में बहुत बरकत होती है। माँ, तो फिर तू क्यों नहीं बुलाती है लक्ष्मी को? लक्ष्मी भी तो हमारे घर आ सकती है। तुम भी उसके लिए खाना बनाओ, वो भी खाना खाएगी और फिर हमें आशीर्वाद देंगी, फिर हम भी अमीर हो जाएंगे।
ये थाली देख रही हो, इसमें पड़ा हुआ चावल मैं मांग कर लाई हूँ। घर में बनाने के लिए कुछ होता तो क्यों नहीं बनाती?
माँ, ताई ने हलवा नहीं दिया, मुझे तो हलवे की खुशबू भी आ रही है।
भगवान का शुक्र अदा करो कि उन्होंने हमें इतना दे दिया। और हाँ सुनो, कल से शायद तुम्हें मैं दोनों टाइम खाना खिला पाऊँ। तुम्हारी ताई ने मुझे तबेले का काम दिया है। थोड़ा थोड़ा खाना खाकर बच्चों के पेट की आग शांत हो जाती है और वो दोनों सो गए। संध्या ने थाली में दो कौर चावल देखा। उसने वो चावल खाया और पानी पीकर सो गई, लेकिन उसे नींद नहीं आ रही थी। तभी वो माता लक्ष्मी से कहने लगती है, हे माता रानी, मैं नहीं जानती कि मैं घर में खाना बनाऊंगी, तुम खाने आओगी या नहीं, पर अगर ये सच है कि घर का खाना खाने के लिए तुम आती हो तो मैं तुम्हारे लिए ज़रूर कुछ बनाऊंगी। और फिर संध्या की आंख लग जाती है और अगले दिन सुबह वो तबेले की सफाई करती है। दोपहर के खाने में उसकी जेठानी रात की बासी रोटी और सब्जी उसे दे देती है। दीदी, अगर आप मुझे दाल चावल सूखा दे दो तो मैं घर पर खाना बना लूं।
ये लो भाई, मैंने हाथ पकड़ाया नहीं और तेरा हाथ आस्तीन तक आ गया। तू मुझे ताना मार रही है कि मैं तुझे बासी खाना दे रही हूँ।
नहीं नहीं दीदी, बिल्कुल भी नहीं, मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकती। वो तो बस मैंने इसलिए बोला था कि थोड़ा दाल चावल मिल जाता तो मैं घर पर ही बना लेती।
नहीं है दाल चावल, यही मिलेगा खाने के लिए।
संध्या कुछ नहीं बोली। वो बासी सब्जी रोटी लेकर घर आती है। बच्चे खाना देखकर बहुत खुश होते हैं। तभी पड़ोस में रहने वाली भाभी संध्या के घर आती है। संध्या दीदी, मैंने सुना है कि तुम्हें काम की तलाश है। वो मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं रहती है, डॉक्टर ने आराम करने के लिए बोला है। अगर तुम सुबह शाम झाड़ू पोछा कर दो तो उसके बदले मैं तुम्हें थोड़े से पैसे दे सकती हूँ। हाँ हाँ, क्यों नहीं, भगवान की कृपा है जो मुझे काम मिल गया। भाभी के चले जाने के बाद संध्या अपना आत्ममंथन कर रही थी और वो सोच रही थी कि वक्त कितनी तेजी से बदल जाता है। जब तक मिट्ठू के बाबा जिंदा थे वो भी रानियों की तरह रहा करती थी और फिर एक ही दिन में सब कुछ बदल गया। पक्के मकान से झोपड़ी में आ गई और आज अपने जो उसे सर आंखों पर बैठाए रखते थे अपने घरों का काम करवा रहे थे। जो भी हो, भगवान का शुक्र है, काम तो मिला, आखिर पैसे ही मिलेंगे ना, तो मैं भी बढ़िया खाना बनाऊंगी और मैं भी lakshmi mata को घर बुलाऊंगी। शाम को भी तबेले में काम करती है। उसके बाद वो भाभी के घर जाकर वहां पर काम करती है और अब रोज वो ऐसा ही करने लगी। एक महीना बीत गया। जेठानी के यहाँ से दो टाइम का खाना मिलता और एक महीने बाद भाभी ने उसके हाथ पर पाँच सौ रुपए रख दिए। ये लो संध्या, तुम्हारे पाँच सौ रुपए।
बहुत शुक्रिया भाभी। घर आते समय संध्या रास्ते से दाल चावल खरीदती है, थोड़ा सा दूध और चीनी भी ले आती है। कल सुबह मैं भी माता लक्ष्मी के लिए खाना बनाऊंगी और उन्हें बुलाऊंगी। जब वो खाना खाने आएंगी तो हमें आशीर्वाद देंगी और हमारे दिन अच्छे हो जाएंगे। वो घर आती है और बच्चों को खाना खिलाती है और उसके बाद वो सुबह सुबह उठकर नहा धोकर भगवान की पूजा करती है और उसके बाद वो माता लक्ष्मी के लिए खाना तैयार करती है।
माँ खीर बना रही हो?
हाँ बेटा, खीर बना रही हूँ, माता लक्ष्मी के लिए खीर बना रही हूँ। वो आकर पहले खीर खाएंगी, उसके बाद हम खाएंगे। बस थोड़ा सब्र रखो, माता लक्ष्मी आती ही होगी। संध्या खीर तैयार कर लेती है और उसे एक बर्तन में भरकर उसे ढक देती है और आंख बंद करके माता लक्ष्मी से प्रार्थना करती है। हे माता रानी, मैंने सुना है कि तुम सबके घरों में सुबह शाम पधारती हो, मेरे घर भी पधारो माँ। मैंने तुम्हारे लिए खाना बनाया है माँ, मेरी झोपड़ी में आओ माँ, मुझे आशीर्वाद दो। दोनों बच्चे भी संध्या के पास आकर बैठ जाते हैं। वो लोग बार बार दरवाजे पर देख रहे थे। कई बार संध्या उठ उठकर बाहर भी जा चुकी थी। वही प्याले में रखी हुई खीर का बर्तन कई बार चंकी उठाकर देख चुका था।
माँ, माता लक्ष्मी कब आएंगी? मैं इसमें से थोड़ी सी खीर खा लूं क्या?
नहीं भैया, बिल्कुल भी नहीं। तुम्हें पता है ना, पहले माता लक्ष्मी खाएगी तभी तो हमें आशीर्वाद मिलेगा। संध्या तबेले का काम करने के लिए चली जाती है। उसके बाद में भाभी के घर में भी काम करके आ जाती है। बच्चे अभी भी ऐसे ही बैठे हुए थे, लेकिन माता लक्ष्मी नहीं आई। दोपहर हो गई, संध्या घर आई और बहुत दुखी थी। तू भी लगता है अमीरों के घर ही जाती है माँ, मुझ जैसे गरीब के घर नहीं आई। मैंने मेवे डालकर खीर नहीं बनाई ना, इसलिए तुझे मेरे घर का खाना कहाँ अच्छा लगेगा। माँ, दोपहर हो गई है, अब तो माता लक्ष्मी नहीं आएंगी, क्या हम खीर खा ले? बस बेटा, थोड़ी देर और इंतजार कर लेते हैं। कहते हैं कि शाम के समय भी माता लक्ष्मी घर में पधारती है, क्या पता उन्हें यहाँ तक आने में समय लग गया हो। संध्या अपने आप को भी तसल्ली दे रही थी और अपने बच्चों को भी। शाम को वो सारा काम खत्म करके जब घर आ रही थी तो मन ही मन उसने सोच लिया था कि अब वो जाकर बच्चों को खीर खिला देगी। तभी उसे एक औरत के दर्द से कहराने की आवाज़ सुनाई देती है। वो देखती है एक दीवार के सहारे एक बूढ़ी औरत बैठी हुई है। क्या हुआ मैया? भूख से पेट में दर्द हो रहा है, कई दिनों से खाना नहीं मिला है मुझे। तुम चिंता क्यों कर रही हो? चलो ना मेरे घर चलो, खाना बना रखा है और ये खाना मेरी जेठानी ने दिया है। आओ मेरे साथ चलो, मिलकर खाना खाते हैं।
संध्या बूढ़ी औरत को सहारा देकर अपने घर पर ले जाती है, हाथ पैर धुलवाती है और बच्चों के साथ उसके सामने भी खाना परोस देती है। लेकिन बूढ़ी औरत खीर का बर्तन उठाती है और एक ही बारी में सारी खीर खत्म कर देती है। दोनों बच्चे हैरानी से और ललचाई आंखों से उसे खीर खाते हुए देखते हैं। बहुत अच्छी खीर थी, मैंने इतनी स्वादिष्ट और मीठी खीर कभी नहीं खाई। लगता है तुमने किसी अपने के लिए बड़े ही प्यार से बनाई थी। अरे आप तो अंतर्यामी हैं, आपको खीर खाने से ही पता चल गया कि वो मैंने किसके लिए बनाई थी। हाँ मैया, वो मैंने माता लक्ष्मी के लिए बनाई थी, लेकिन मैं भूल गई माता लक्ष्मी मेरे इस झोपड़ी के अंदर क्यों आएंगी। वो बूढ़ी औरत मिट्ठू और चंकी की तरफ देखती है। क्या तुम दोनों ने खीर खा ली थी? दोनों ही बच्चे ना में अपनी गर्दन हिलाते हैं। अरे पूछो ही मत, बहुत ही स्वादिष्ट बनी थी।
आपने तो खीर खा ली, ये बर्तन में लगी हुई खीर मैं चाट सकता हूँ?
ये तुम क्या कह रहे हो चंकी बेटा, मैं फिर किसी दिन खीर बना दूंगी। तभी वो बूढ़ी औरत वहां से गायब हो जाती है और लाल सुंदर साड़ी में सोलह श्रृंगार किए हुए माता लक्ष्मी प्रकट होती है। संध्या, मिट्ठू और चिंकी तीनों की आंखें फटी की फटी रह जाती है और उनके हाथ खुद ब खुद जुड़ जाते हैं। तुमने क्या सोचा था कि इतनी स्वादिष्ट खीर मैं छोड़ दूंगी? मैं तो तुम तीनों की परीक्षा ले रही थी, लेकिन तुम्हारा सब्र का फल मीठा है। ये लो संध्या, ये बर्तन लो। इस बर्तन में कभी खाना खत्म नहीं होगा। जो तुम चाहोगी वही तुम्हें मिलेगा। इस बर्तन से तुम रुपए, पैसे, कपड़े सब कुछ ले सकती हो। पर याद रखना, मैं वहीं रुकती हूँ जहाँ लालच नहीं होता, जहाँ अपनापन होता है, जहाँ पर साफ सफाई होती है। हे माता रानी, मैं तेरे दर्शन पाकर धन्य हो गई। तेरी असीम कृपा मुझ पर और मेरे बच्चों पर हमेशा बनी रहे। तथास्तु। ये कहकर माता लक्ष्मी वहां से चली जाती है और संध्या माता लक्ष्मी के द्वारा दिए गए उस बर्तन से बच्चों के लिए खीर पूरी मांगती है और बच्चों के साथ मिलकर स्वादिष्ट भोजन करती है। उसके बाद संध्या अपने बच्चों के साथ सुखपूर्वक अपना जीवन बिताती है।